नमस्ते दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का मेरे channel cook with suman rathore पे। आज मैं आप सभी के लिए लेके आई हूँ ये बहुत ही चटपटी और मसालेदार हरे प्याज की सब्ज़ी की रेसिपी, जिसे कि Spring onion भी कहते हैं। बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनती है ये, साथ ही सेहत के लिए भी बहुत अच्छी है। सर्दियों के दिनों में इसे बहुत बनाया और खाया जाता है। एकदम सिंपल और इजी रेसिपी है, तो आप इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। रेसिपी पसंद आती हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबाना ताकि आपको मेरे सारे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल पाए। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पर इस प्लेट में 500 ग्राम हरी प्याज ले ली है। यहाँ पर मैंने इसका सफ़ेद वाला हिस्सा और ये हरा वाला हिस्सा दोनों ही काट लिया है प्लेट में। इसे मैंने दो से तीन बार पानी से अच्छे से धो लिया था, उसके बाद मैंने इसे काटा है। तो सबसे पहले सब्ज़ी के लिए मसाला बनाएंगे। तो इसके लिए मैंने एक कटोरी ले ली है, इसके अंदर हम कुछ मसाले डालेंगे। तो मैं डाल रही हूँ यहाँ पर वन टेबल स्पून इसके अंदर धनिया पाउडर डालेंगे और हाफ टेबल स्पून डालेंगे इसके अंदर हम लाल मिर्च पाउडर, वन टीस्पून डालेंगे इसमें नमक। नमक आप अपनी स्वाद अनुसार कम या ज़्यादा कर लेना। और हाफ टी स्पून ले रही हूँ मैं इसके अंदर हल्दी पाउडर, ये डाल देंगे। और अब इसमें हम लहसुन डालेंगे। तो एक पूरे लहसुन की मैंने गांठ ली थी जिसे कूट लिया है, ये डाल दें। और थोड़ा सा इसके अंदर अब हम पानी डाल देंगे ताकि मसाले को हम अच्छे से मिक्स कर सकें। तो अब मसालों को अच्छे से पानी के अंदर आप मिला लें इस तरीके से। पानी मुझे यहाँ थोड़ा कम लग रहा है तो थोड़ा सा पानी मैं यहाँ पर और डाल रही हूँ और इसे भी अब आप अच्छे से मिक्स कर लें मसालों के अंदर। तो ये देखिए जो मसाला है हमारा एकदम रेडी हो चुका है। तो इसे अब हम साइड में रख देंगे और बाद में सब्ज़ी में इस्तेमाल करेंगे। तो अब मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई ले ली है जिसके अंदर सबसे पहले आप तीन बड़े चम्मच तेल डाल लें, यानी कि थ्री टेबल स्पून ऑयल लिया है। ऑयल अच्छे से गर्म हो गया है तो इसके अंदर हम वन टीस्पून जीरा डाल देंगे और जीरे को थोड़े से देर के लिए पका लेंगे। अब हम इसके अंदर प्याज डालेंगे। तो जो सफ़ेद वाला हिस्सा था प्याज का वो थोड़ा सा मैंने लिया है, ये डाल दें आप इसके अंदर। और दो से तीन बारीक कटी हुई अब हम इसके अंदर हरी मिर्च डाल देंगे। अब प्याज और हरी मिर्च को आप इस तरह से लगातार चलाते हुए लो मीडियम फ्लेम पर थोड़ा सा पका लें, ज़्यादा लाल नहीं करना है प्याज को। तो देखिए मैंने इसे थोड़ा सा पका लिया है, हल्का सा कलर चेंज हो गया है प्याज का। तो अब हम इसके अंदर जो कटोरी वाला मसाला है ये सारा मसाला डाल देंगे और कटोरी में थोड़ा बहुत जो मसाला लग रहा है उसमें थोड़ा सा पानी डाल करके वो भी डाल दें आप इसमें। अब मसाले को हम तेल के अंदर अच्छे से मिलाएंगे। तो इस तरीके से आप इसे चलाते हुए मिक्स कर लें। तो देखिए मैंने इसे अच्छे से यहाँ पर मिला लिया है। अब हम इसे ढक कर के पकाएंगे, तो ढक्कन लगा देते हैं इसके ऊपर और लो मीडियम फ्लेम पर इसे आपको दो मिनट के लिए पकने देना है ताकि ऑयल सेपरेट हो जाए।
तो देखिए दो मिनट हो गए हैं, इसे अब हम चेक करते हैं। तो ये देखिए आप कितना बढ़िया लग रहा है, मसाला अच्छे से पक कर के रेडी हो गया है, ऑयल भी यहाँ पर सेपरेट हो गया है। तो अब हम इसके अंदर यहाँ पर प्याज डालेंगे। तो जो प्याज हमने काट के रखे थे प्लेट में, ये सारे प्याज आप इस मसाले के अंदर डाल दें। तो ये सारे प्याज डाल देते हैं हम इसके अंदर। पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है आपको, इस बात का ध्यान रखें, बिना पानी डाले ही सब्ज़ी को हम बनाएंगे। तो सारे प्याज मैंने इसमें डाल दिए हैं। अब प्याज को आप मसाले के अंदर अच्छे से मिलाएं। तो बिल्कुल हल्के हाथ से प्याज को आपको मसालों के अंदर अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो देखिए मैंने इसे मिला लिया है और आप देख सकते हैं प्याज पहले से थोड़े सिकुड़ भी गए हैं। तो अब हम क्या करेंगे, इस सब्ज़ी को ढक कर के पकाएंगे। तो ढक्कन लगा देते हैं इसके ऊपर और लो मीडियम फ्लेम पर ही इसे आपको लगभग चार से पाँच मिनट के लिए पकने देना है। तो इसे आप पकने दें। तो देखिए पाँच मिनट हो गई है, अब हम सब्ज़ी को चेक करते हैं। तो ये देखिए आप कितनी बढ़िया लग रही है, बहुत ही प्यारा इसमें कलर आया है, बहुत अच्छे से पक कर के रेडी हो गई है और बहुत ही डिलीशियस बनी है। तो इसे आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। साथ ही हेल्थ के लिए सब्ज़ी बहुत अच्छी होती है, बिल्कुल सिंपल और इजी रेसिपी है। दोस्तों अगर आपको रेसिपी पसंद आती हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबाना ताकि आपको मेरे आने वाले सारे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल पाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। Take care, bye bye.